नमस्कार दोस्तों, आज जो डेट है वो है एक अप्रैल 2024 और बजट सत्र ख़त्म हो गया। तेईस चौबीस की अगर ऑफिशियल सत्र की बात करें छात्रवृत्ति की तो वो भी ख़त्म हो गया, मगर अभी भी लाखों की संख्या में ऐसे छात्र हैं। एक डाटा मुझे मिला है कि सोलह लाख से अधिक बच्चों की छात्रवृत्ति अभी तक नहीं आई है और वो मतलब फॉर्म उनका वेरीफाई हो गया था, उसके बावजूद अभी भी सोलह लाख से ज़्यादा बच्चों की छात्रवृत्ति फंसी हुई है। तो क्या भविष्य में इनकी छात्रवृत्ति आएगी नहीं, इसके रिगार्डिंग मैंने एक समाज कल्याण विभाग के अधिकारी से बात किया है। उनसे ज़्यादा कुछ तो नहीं क्लियर हुआ, लेकिन हाँ जो बातें उन्होंने बताई हैं, जो सवाल मैंने पूछा है, उसको मैं आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। पल पल की जानकारी आपको इसी प्रकार से ऑथेंटिक रूप से पहुँचाई जाएगी। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर दो, जिससे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन, कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बात कुछ ऐसी है कि लगभग कह सकते हैं एक डाटा मुझे मिला है कि सोलह लाख से अधिक बच्चे हैं जिनका फॉर्म तो डिस्ट्रिक्ट Scholarship कमेटी से वेरीफाइड हो गया है, मगर छात्रवृत्ति का पैसा अभी तक नहीं आया है, यानी कि Scholarship की धनराशि अभी तक खाते में क्रेडिट नहीं की गई है। तो बजट सत्र ख़त्म हो गया इकतीस मार्च 2024, आज एक अप्रैल हो गया। तो समाज कल्याण विभाग में आज मंडे का दिन है, मैंने बात किया फ़ोन कॉल पे, तो ज़्यादा कुछ तो नहीं उन्होंने अभी कहा है। मेरा सवाल था कि सर क्या अप्रैल में भी छात्रवृत्ति भेजी जाएगी या नहीं, तो उन्होंने कहा है कि देखिए छात्रवृत्ति अप्रैल में भेजी जाएगी नहीं भेजी जाएगी निदेशालय के फैसले के ऊपर डिपेंड करता है। निदेशालय यानी कि जो आपका मेन समाज कल्याण विभाग का ऑफिस है लखनऊ में, वहाँ से निर्णय होगा और वहाँ से अगर आदेश आता है कि हाँ भैया जो पात्र छात्र हैं, जो बचे हुए छात्र हैं, उनको पैसा आप दे दो, छात्रवृत्ति दे दो और बजट देते हैं, तो अधिकारियों का कहना है कि हम पैसा ज़रूर देंगे, किसी प्रकार की कोई लापरवाही नहीं बरतेंगे। मगर उसके लिए दो चीज़ें होनी चाहिए, एक तो आपका बजट मिलना चाहिए, एक तो परमिशन मिलनी चाहिए, आदेश आना चाहिए। और अभी के लिए उनके पास दोनों चीज़ें नहीं हैं, ना ही आदेश आया है ना ही बजट। तो अब देखो दो ही रास्ते बचते हैं, या तो फिर ट्विटर पे ट्वीट करूं, कैंपेन करके बात करूं। निदेशालय में मेरा कांटेक्ट तो है, मगर मैं वही है ना, फिर एक अधिकारी से बात करने से क्या होगा, जो मेन है हेड हैं वो उनके आदेश पे चीज़ें बदलेंगी। एक आदमी को मैं अगर जानता हूँ, एक आदमी से मेरा निदेशालय में कांटेक्ट है, तो उसके कहने से तो चीज़ें होंगी नहीं। मगर हाँ, अगर हज़ारों की संख्या में छात्र एकजुट हो जाएँ, मुहिम चलाएँ, आवाज़ उठाएँ, तो ज़रूर से फंड रिलीज़ किया जा सकता है, दोबारा आदेश पारित हो सकता है और छात्रों को छात्रवृत्ति का लाभ मिल सकता है। अब इस जगह पर मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, तगड़ा सपोर्ट चाहिए। मैं अकेला भी कुछ नहीं कर सकता बजाय आप लोगों के।
तो सबसे पहला काम करो कि जितने लोग वीडियो को देख रहे हो, अगर अभी तक आप हमारे साथ नहीं जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके यूट्यूब पर जुड़ जाओ। साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन में मैं अपने ट्विटर आईडी का लिंक दे दूंगा, जो कि अब एक्स प्लेटफॉर्म है, उस पर जाके फॉलो कर लो और TELEGRAM channel है उसको ज्वाइन कर लो। हो सके तो कल मैं शाम को ट्विटर पे ट्वीट करूंगा, जो भी इन्फॉर्मेशन आती है, अगर अधिकारियों की तरफ से पॉजिटिव रिस्पांस रहा तो ठीक, नहीं तो मैं ट्विटर पे मुहिम छेड़ूंगा और आप लोगों का साथ चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट चाहिए। मैं ट्वीट करूंगा अपने ट्विटर आईडी पर, जो लोग फॉलो किए रहेंगे वो वहाँ से रिट्वीट करेंगे, जो नहीं फॉलो किए रहेंगे, नहीं जानते रहेंगे कि मैंने कब ट्वीट किया, तो वो तमाम सारी जानकारी TELEGRAM channel पे शेयर की जाएगी। तो उन दोनों जगहों पे आप जुड़ जाओ। साथ ही आप लोग यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करो। मैं आप लोगों के लिए प्रयास
2023-24 के छात्रवृत्ति का सबसे क्रूशियल दौर चल रहा है और अभी के लिए आपको C M help dot in पर सिंपली टाइप करके गूगल या क्रोम पर सर्च कर देना है और C M help dot in पर विजिट करना है। यहाँ से आने के बाद UP scholarship status 2023-24 वाले ऑप्शन पे क्लिक करके थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे चले आना है और आपको अपना स्टेटस देख लेना है। फ्रेश रिन्यूअल जो सा भी है कि आपका पैसा भेजा गया नहीं भेजा गया, आपके फॉर्म में क्या कमी है, क्या स्टेटस दिखा रहा है। साथ ही pfms से यहाँ का, यहाँ से आपको सिंपली सा pfms के थ्रू अपना स्टेटस देख लेना है। तो pfms पे जैसे आप क्लिक करते हो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, आपको अपना बैंक नेम, अकाउंट नंबर और अकाउंट नंबर दो बार डाल के कैप्चा डाल के सबमिट कर देना है और अपना बैंक बैलेंस देख लेना है। C M help dot in
कर रहा हूँ हार्डवर्क, थोड़ा आप लोग भी सपोर्ट करो यार। एक तरफा समझ रहे हो, कोशिश अच्छा नहीं होता। ताली दो हाथ से बजती है, एक हाथ से सिर्फ चुटकी बजती है, तो चुटकी से काम नहीं होगा, प्रॉपर ताली बजानी है जिससे कि छात्रवृत्ति मिले। अब बात करते हैं कि भाई यही देखो, उन्होंने कहा है कि आदेश मिलने पे ही हम कुछ करेंगे। ये एक डिस्ट्रिक्ट के अधिकारी से मेरी बातचीत हुई है। अब आप लोग सोच रहे होगे किस डिस्ट्रिक्ट के अधिकारी से, तो मैं भ-, बेसिकली भदोही से हूँ, तो भदोही में ज्ञानपुर आता है, आ, विधानसभा क्षेत्र है, तो विद-, ज्ञानपुर में एक समाज कल्याण विभाग के अधिकारी हैं, अच्छा संपर्क है, तो उनसे मेरी बातचीत हुई है और उन्होंने इस बात को लेकर जो बयान मैंने आपको बताया वो दिया है। ये बताओ, माइनॉरिटी वालों का ई एम आई में 3000 दिया जा रहा है, जबकि मेरे फ्रेंड का 9000 8000 तक आया है। बीजेपी की सरकार भेदभाव क्यों कर रही है? देखिए, इस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा कि सरकार क्या कर रही है क्या नहीं, मगर हाँ, जो एक्चुअल अमाउंट है वो छात्रों को मिलना था। छात्रों के साथ गलत नहीं होना चाहिए, न किसी जाति के आधार पे, न किसी धर्म के आधार पे, ना किसी मजहब के आधार पे कि ये हिंदू, ये मुस्लिम, ये ओबीसी, ये जनरल, ये एससी, इस आधार पे छात्रवृत्ति का वितरण नहीं करना चाहिए। छात्रवृत्ति का वितरण कोर्स और छात्र के परसेंटेज और छात्र के हिसाब से करना चाहिए। समझ गए? मेरा पर्सनल ओपिनियन तो ये है।
सर मेरा फॉर्म दो मार्च को वेरीफाई हो गया था, लेकिन अभी तक Scholarship नहीं आया था और लास्ट ईयर में परसेंटेज नाइन्टी है। अगर फॉर्म वेरीफाइड है तो इंतज़ार करो दोस्त, पैसा कभी भी खाते में रिसीव होना शुरू हो सकता है, क्योंकि जानकारी मिली है कि परसों भी पैसा भेजा गया था और कल भी भेजा गया था। तो जो पैसे भेजे गए हैं वो रिसीव भी होंगे और रिसीव होंगे तो वीडियोस के माध्यम से मैं आपको बता दूंगा। तो आप लोग चैनल को बस सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ। बाकी का छात्रवृत्ति को लेकर कोई वैसा सवाल तो था नहीं। हाँ, कुछ बच्चे हैं जिनका अभी भी पेंडिंग का पेंडिंग फंसा हुआ है। एक जानकारी ये भी मिली है कि अप्रैल में दोबारा से छात्रवृत्ति के पोर्टल को ओपन किया जाएगा। जो बचे हुए छात्र होंगे उनको जून में छात्रवृत्ति दी जाएगी, मगर इस बात को लेकर कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं है। जानकारी है लेकिन सिर्फ एस सी कैटेगरी और एस टी मतलब सूचित जाति अनुसूचित जाति के जो छात्र हैं अनुसूचित जनजाति के, उनके लिए जानकारी है। जनरल ओबीसी के लिए ये लागू होगा कि नहीं, इस बात का कोई ऑफिशियल अभी क्लैरिफिकेशन नहीं आया है। आएगा तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म करूंगा। तो चलो फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।